दोस्तों एक बार फिट से स्वागत है आपका प्रिजापती न्यूज में अगर आप चुइंगम निगल जाएं तो आपके साथ क्या होगा? दोस्तों चाहे रिफ्रेश्मेंट हो या अपना मूग गीला रखने के लिए या फिर टाइम पास के लिए हर इंसान अपनी लाइफ में कभी न कभी चुइंगम चबाता ही है और आप में सैसे कई सारे लोग होंगे जैसे रेगलर बेसिस पर भी खाते होंगे क्या कभी आपने सोचा है अगर चिंगम आपके पेट के अंदर चला गया या आपने उसे निगल लिया तो क्या होगा? इसका आपके शरीर पर किस तरह का प्रभाव पड़ेगा? क्या ये आपको नुक्सान पहुँचा सकता है? या फिर आपको कुछ भी नहीं होगा? ये सारी चीज़े एक सवाल बनकर है गई हैं जो कभी न कभी तो आपके मन में भी आई होंगी अब इसका जवाब जानने के लिए मेरे यानि अपने दोस्त विशाल प्रजापति के साथ विडियो के बिलकुल एंड तक बने रहना क्योंकि आज हम आपको भी बताएंगे कि अगर कोई इंसान गलती से अपने मूँ के अंदर चिंगम ले गया तो क्या होगा? लेकिन हाँ विडियो शुरू करने से पहले एक छूटी सी रिक्वेस्ट है विडियो के नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिखरा होगा उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लें और साइड में पैल आइकोन भी दिखरा होगा वो लोग इसे क्यों खाते हैं असल में दोस्तों जब कोई इंसान चुइंगम चबाता है तो उसके मूँ की नसें जबड़े सब लगातार चलते रहते हैं जिसकी वज़े से बलड का फ्लू होता है और इससे इंसान का दमाग तीज होता है जी हाँ जादू चुइंगम में नह अस्तिमाल में लिया जाता है आपको क्रिकेट वगरा जैसे गेम में भी प्लियर्स मैच के दौरान चुइंगम चबाते हों मिल जाएंगे वैसा इसलिए करते हैं ताकि उन्हें मैच के बीच में प्यास ना लगे और वो लंबे समय तक खेल सके ही कैसे ही कई सारे लोग गल गए तो जैसे फूड हमारी पाचन क्रिया में जाता है बैसे ही चुइंगम भी हमारी पाचन क्रिया में जाएगा और इसी पाचन क्रिया में फूड का पाचन हो जाता है लेकिन जब बात चुइंगम की आती है तो ये हमारी पेट के अंदर मौजूद डैजेस्टिल सिस सबी के शरीर के अंदर gastric moment, acid और enzymes होते हैं जो चुंगम को तोड सकते हैं लेकिन इसके रासायनिक यानि chemical properties के कारण चुंगम के पूरी तरह से छोटे-छोटे टुकड़े नहीं हो पाते साफ शब्दों में कहे तो खाने की दूसरी चीजों की तरह आपका शरीर चुंगम के छोटे टुकड़े नहीं कर पाता अब आप यही बात सुनकर घबरा गए होंगे कि अगर कहीं गलती से आपके शरीर में चुंगम चला जाए तो दिक्कत हो जाएगी ऐसे में हम आपको बता दे आपको घबराने की बिल्कुल भी आउशकता नहीं है अगर आप गलती से चुंगम निगल लेते हैं तो आप इससे मरेंगे नहीं और अंत में आपका शरीर इसे पचा ही जाता है अब आप बोलेंगे की भला वो कैसे तो दोस्तो कैसे कब क्या ये तो आप मत पूछिए क्योंकि चुंगम शरीर में पच्च तो हो जाती है लेकिन इसके पाचन क्रिया के होने में तकरीबन साथ सालों का वक्त लगता है जिसका साफ मतलब है कि साथ सालों तक ये निगलीवी चुंगम आपके शरीर में प्लास्टिक की तरफ पड़ी रहती है दोस्तों अब तक आपको यही लगा होगा कि जिस तरह हम चुंगम खाकर उसे टेबल के नीचे चिपकाते हैं हमारे शरीर के अंदर भी वो इसी तरह पड़ा रहता होगा क्यों दोस्तों सही गानम ने क्योंकि आपके शरीर में पड़ा चुंगम कितने समय बाद शरीर से बाहर निकलेगा इसका कोई फिक्स टाइम नहीं है क्योंकि सभी के डैजेस्टिव सिस्टम के काम करने का तरीका अलग होता है और जैसा की हम आपको पहले भी बता चुके हैं कि चुंगम खाना हमारे शरीर के लिए फाइदमन भी है कैसर वेग्यानिक शोध इस बात को साबित भी कर चुके हैं किसे खाने से आपको शरीरिक और मानसिक दोनों तरह के लाब होते हैं जहां चबाने की क्रिया की वज़े से आपकी यादाश तेज होती है उसके अलावा आप किसी भी टेंशन या तनाव में हैं तो उससे भी आपको छुटगारा मिल जाता है जिहां दोस्तों वेग्यानिकों का ये कहना है कि अगर आप किसी बात को लेकर टेंशन में हैं और बार-बार उसी चीज के बार में सूच रहे हैं तो आपको चुटगम चबाना चाहिए इससे आपकी टेंशन काफी हद तक कम हो जाएगी क्योंकि आपका दिखतर ध्यान न चाहते हो भी चुटगम चबाने में रहेगा अब आप ऐसा समझ लीजिए चुटगम से मानसिक शक्तिकी एक कई प्रकार के फायदे होते हैं जब कभी भी आप चुटगम चबाते हैं तो आपका हिपो कैमपस एक्टिव हो जाता है दोस्तों हिपो कैमपस आपके दिमाग का वो हिस्सा होता है जो चीजों को याद रखने में मदद करता है अगर रेक्टिव रहेगा तो आप जो कुछ भी बढ़ सुन या देख पाएंगे वो आपके दिमाग में अच्छी तरह से फिट हो जाएगा कई सरे वेग्यानिकों ने तो ये भी कहा है कि जो बच्चे एक्जाम देते वक्त चुटगम चबाते हैं उसे अपने द्वारा पढ़ी गई चीज और अच्छे से याद रहती है यहां तक कि इस पर एक प्रॉपर रिसर्च भी हुई है जिसमें आदे बच्चों को एक्जाम देने से पहले चुटगम खिलाई गी और आदे बच्चों को ऐसे एक्जाम में भीज दिया गया और आप शायद इस बात पर यकीन ना करें जिन बच्चों ने चुटगम खाया था उनका एक्जाम ना खाने वाले बच्चों से बेतर गया तो दोस्तों अब आपको चुटगम के फायदा और नुकसान दोनों पता चल गए अब फैसला आपके उपर है कि आपको इसे खाना है या नहीं अगर खाना है तो इस तरीके से खाना है कि आपके शरीर के अंदर ना जाए और हाँ एक बाद याद रखना जब कभी भी चुटगम खाए तो इसे एदर अदर जमीन पर न फैंके क्योंकि अगर जानवरों ने से खा लिया तो उनके लिए नुकसान दायक होगा बाकी आज के लिए बस इतना ही हम आपसे जरूर जानना चाहेंगे क्या आप चुटगम खाते हैं या फिर नहीं अपना जवाब कॉमेंट में देना न भूले इसी तरह की शांदर वीडियोज को लगे तर दिखते रहने के लिए हमारे चैनल प्रजापती न्यूज को सब्सक्राइब तो कर दीजिए और हाँ हम फिर मिलेगे नए वीडियो में तब तक के लिए चाहेंद जा भारत दोस्तों आपकी स्क्रीन पे दो और वीडियोज दिख रही हैं जिसे देखने के लिए आप इस स्क्रीन पर क्लिक करें दोनों देखिएगा बहुत अच्छी वीडियो बनिये